Major Payal Chhabra para commando बनने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। कार्लोस सैंज ने सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब जीता है। असम राज्य के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा को सिंगापुर की शीर्ष fellowship Lee Kuan Yew exchange fellowship से सम्मानित किया गया है। जम्मू कश्मीर के उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद कैप्टन तुषार महाजन के नाम पर रखा गया है। अरुणाचल प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना की घोषणा की है। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने नवनिर्मित उड़ान भवन और भारत कोष अग्रिम जमा ई वॉलेट सुविधा के पायलट प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है। दिल्ली के राम मनोहर लोहिया आरएमएल अस्पताल में भारत के पहले ट्रांसजेंडर आउट पेशेंट विभाग यानी ओपीडी को शुरू किया गया है। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिकी, वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को ने कर्नाटक के होयसल मंदिर को विश्व धरोहर का दर्जा दिया है। सुपरस्टार को रजनीकांत बीसीसीआई ने क्रिकेट विश्व कप का गोल्डन टिकट दिया है। आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में महिलाओं की 50 मीटर राइफल तीन पोजीशन में निश्चल ने रजत पदक जीता।